दोस्तो अगर आप भी अकास मदवाल को बुमरा जैसा गेंदबाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक और चैनल को सस्क्राइब किजिएगा दोस्तो नखनावल और मुंबई के बिच खेले गे एलिमिनेटर मुकाबले में लगभग मुंबई के टीम ने कैमरन गिरिन और सुर्कुमार की छक्के चौपो भरी पारी की बदला टीम की बचा ली थी लाज़ तीर रोहिस सर्मा की सलाह मानते वे अकास मदवाल ने तीन गेंद पर चटकाए तीन विकेट लगतार पलट का रख दिया पूरा मुकाबला अंति ओभर तक जा पहुंचा मैं तो नखनावल और मुंबई के बिच खेला गया यह एलिमिनेटर मुकाबला हाइलेट वीडियो म में तो बताएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहिस सर्मा धोनी और हार्दी के में से कौन अच्छा कप्तान है अपनी किमती राय अपने नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शु रन पर दो विकेट गमा दिये इसके बाद केमरन ग्रीन और सुर कुमार यादों ने अर्टिस देंदों पर 66 रनों की पार्टनर्शिप की ग्रीन ने तालिस और सुर कुमार ने 33 रन बराकर मुंबई का स्कोरिंग रेट 10 रन प्रती ओवर के पास्पू बनाय रखा इसके ब ने संबली शुरुआत लेकिन मीदिल ओवर्स में लगतार विकेट गमाये और स्कोर से 80 रन दूर गई लेस्जी का स्कोर एक समय 79 रन पर दो विकेट था कुनाल पांडिया और मार्कस अस्टोनीज के रूप में टीम के पास दो सेट बैटर थे दोनों ने तिसरे विकेट के लिए तीस गेंदों पर 46 रनों की सज़दारी करके नखनावल को मैच में वापसी करा दी ती यहां से ऐसा लग रहा था कि नखनावल इस लक्ष के करीब पहुच जाएगी लेकिन टीम ने अगले 32 रन बनाने में बाकी आठ विकेट गमा दिये इनमें तीन बलेबाद तो र उन्होंने अपने दुसरे और नखनावल की पारी के दसवे ओवर में केवल एक रन दिया और बड़े बिकेट अपने नाम किये उनका यह ओवर ही मैच का ट्रेंडिंग पॉइंट साबित हुआ उन्होंने आईपी दुश्य के पहले तीन मैचों में केवल एक ही बिकेट लि अगर दोस्तों वीडियो में दी गई जनकारी अच्छी लगी हो तो चैनलो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए